खरीफ कालीन धान की कटाई तैयारी समाप्त होने तथा सप्लाई का पीक समय बीत जाने के कारण अब प्रमुख उत्पादक राज्यों की मंडियों में धान की आवक कम हो रही है, जबकि सीमित उठाव के कारण इसका दाम भी 8 से 14 फरवरी वाले सप्ताह के दौरान आमतौर पर नरम देखा गया। इसी तरह चावल की कीमतों में नरमी बनी रही। बासमती चावल के निर्यात की स्थिति अच्छी बनी हुई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार समीक्षाधीन सप्ताह के दौरान दिल्ली की नरेला मंडी में 1509 हैंड 1718 तथा ताज धान की कीमतों में 50 से 100 रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट आई, जबकि पंजाब की अमृतसर मंडी में 1121 धान का भाव 150 रुपये एवं 1718 का दाम 129 रुपये घटकर 4550 रुपये प्रति क्विंटल या 4475 से 4486 रुपये प्रति क्विंटल रहा गया। वहीं उत्तर प्रदेश की एटा मंडी में भी 1718 धान का दाम 250 रुपये घटकर 3500 से 3550 रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया। उधर मैनपुरी में 1509 हैंड का भाव 150 रुपये नीचे आ गया। जहांगीराबाद में शरबती धान 300 रुपये नीचे लुढ़का, जबकि 1718 धान भी 100 रुपये कमजोर रहा। अब बात अगर राजस्थान की करें तो राजस्थान के बूंदी में 1509 एवं 1847 धान की कीमतों में 200 से 200 रुपये तथा 1718 की कीमत में 100 रुपये की नरमी रही, लेकिन सुगंधा का भाव 650 रुपये उछलकर 3000 से 3750 रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया। गोरखपुर एवं गोहाना की मंडियों में धान की कीमत 50 से 100 रुपये टूट गई। राजस्थान के कोटा में भारी उतार चढ़ाव दर्ज किया गया। वहां सुगंधा का दाम 750 रुपये उछलकर 2800 से 3800 रुपये प्रति क्विंटल तथा 1718 का भाव 600 रुपये उछलकर 3800 से 4700 रुपये प्रति क्विंटल हो गया। मगर पूसा बासमती धान का मूल्य 600 रुपये लुढ़ककर 3200 से 3300 रुपये प्रति क्विंटल एवं 1509 हदा का दाम 300 रुपये घटकर 3300 रुपये प्रति क्विंटल पर आ गया। अलीगढ़ में धान के दाम में 110 से 150 रुपये की गिरावट रही, मगर 1509 धान का दाम 100 रुपये सुधरकर 5700 रुपये पर पहुंच गया। जहां तक चावल का सवाल है तो समीक्षाधीन सप्ताह के दौरान छत्तीसगढ़ के भाटापाड़ा में श्रीराम चावल का दाम 100 रुपये गिरकर 600 रुपये प्रति क्विंटल पर आया, जबकि राजिम में 5% टूटे स्वर्ण चावल का भाव 100 रुपये सुधरकर 3450 रुपये पर पहुंचा। वहीं हरियाणा की करनाल मंडी में चावल के दाम में 200 से 500 रुपये प्रति क्विंटल तक की भारी गिरावट दर्ज की गई।
वहां 1121 सेला, 1121 स्टीम, 1509 सेला तथा ताज सेला चावल के दाम में 200 से 200 रुपये, 1401 स्टीम, 1718 सेला तथा सुगंधा सेला के भाव में 300 से 300 रुपये और शरबती सेला के मूल्य में 100 रुपये की गिरावट आई, जबकि 1401 सेला चावल का भाव 600 रुपये की जोरदार वृद्धि के साथ 7900 से 8100 रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंचा, जबकि अन्य किस्मों एवं श्रेणियों के चावल के दाम में 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल का उतार चढ़ाव दर्ज किया गया। Bureau report, Market Times TV.